मुख्यमंत्री पत के सश्रक्त दावेदार मुखेश अगनी होतरी श्रमला जाते समें कुछ देर के लिए सोलन में रुखे उन्होंने यहां मीडिया से अनुपचारिक बाच्शित की और बताया कि उन्हें शीष ने कृत्तव में भाजपा का तक्त पलटने की जिम्मेवारी दिथी उस जिम्मेवारी को उन्होंने ना केवल पांच वर्ष्टत निभाया बलकि भाजपा का लिवाज भी बदला और ताज भी बदला उन्होंने कहा कि ये महत्तपुर्ण नहीं कि कौन मुख्यमंत्री बनेगा बल्कि ये महत्तपुर्ण है कि कौंग्रिस का ही मुख्यमंत्री बनेगा उन्होंने कहा कि उन्होंने पहले ही प्रदेश के मुख्यमंत्री को मांसिक रूप से विपक्ष में बैठने की सलह दी थी और आज वहाद दिन आ गया कि भाजपा अब विपक्ष में बैठेगी उन्होंने कहा कि भाज़पा के डबल एंजन में ट्रॉबल आ गया है और हिमाचल से इसकी शुरुवात हुई है उनसे जब पूछा गया कि अब वहाँ चल रही है कि सुख विंदर सिंग सुखु कुछ विधायकों के साथ एकांट में चले गए है तो उन्होंने इस बात को अफवा बताया और कहा कि ये केवल अफवा है और कुछ देर में सभी चानिस बधायक शमला में आवज़द बैठट में भाग लेंगे हमा काम था सरकार बनाना हमें पांट साल पहले एक जिम्मा मिला था पिधायक दल के नेता के नाते प्रतिपक्ष के नेता के नाते हमें ये जिम्मेवारी सौंपी गई थी हमने सबको साथ लेकर कांगरस पार्टी में एकता परकरार रखते हुए सबका साथ लेकर अंतता हम आज इस बात में काम्याब हुए हैं कि सरकार कांगरस की बन रही है ये इतना मत्रपूर्णी है कि मुख्यमंत्री कौन होगा, मुख्यमंत्री तो कॉंग्रस का ही होगा, ये मत्रपूर्ण था कि राज पलट रहा है कि नहीं पलट रहा है, तो राज पलटा गया, हिमाचल की जनता ने जो मेंडेट दिया है, हिमाचल की जनता ने जो हमारे हक में फत्वा दिया है किसी भी हालत में उनके विश्वास पे आज नहीं आने दी जाएगी उन्होंने कांग्रस पार्टी पे विश्वास दिताया है और कांग्रस के सब नेताओं की जिम्मेवारी है हम सब की जिम्मेवारी है लोगों का विश्वास जो है उसको हम बरकरार रखें और बाकी भार्तिया जन्ता पार्टी ने डिफीट एक्षेप्ट कर ली है और उन्होंने मान लिया है कि हम हार गए हैं और हमें विपक्ष में बैठना है। तो बहुत देर से कह रहे थे कि मुख्यमंत्री जी को मानसिक तौर पे त्यारी करनी चाहिए अपने को मानसिक तौर पे त्यार करना चाहिए कि विपक्ष में बैठना है। और क्योंकि जिस तंग से शाषन चलाया गया उससे हिमाचल परदेश के समय की अप्राधिक बरबादी हुई है। क्रिमिनल बेस्टेज अब टाइम आफ हिमाचल परदेश विकास रुक गया, कल्यान रुक गया, गरीब की सेवा रुक गई। और बार्टिय जन्ता पार्टी जो कहते थे डबल इंजन की सरकार है, जो कहते थे दिल्ली में हमारी सरकार है, हिमाचल में हमारी सरकार है और हमें कोई प्रास्ट नहीं कर सकता। और हमने ये कहा था कि डबल इंजन को सीज होना है और वो पहाड को नहीं चड़ पाएगा तो जितने सीटों के आसपास हम बार बार कहा रहे थे कि 40-40 सीटे हमारी आएंगी वो सीटे हमारी आई हैं और कॉंगरस के नेता सब एक जूट रहेंगे ये देपूमी है यहाँ पे खरीदारी हो नहीं सकती किसी का जमीर विका हुआ नहीं है सब जमीर वाले लोग हैं सब लोग जनता ने चुन के भेजे हुए हैं कॉंगरस की टिकट पे जीते हैं इसलिए जो अखवारों में लगातार ख़वरे चप रही थी कि राज्थान जा रहे हैं 36 कर जा रहे हैं आपने देखा कि सारे शिमला आ रहे हैं प्रदेश की राज़धानी शिमला में आरहे हैं शिमला में हमारी अभी कुछ देर के बाद मीटिंग होगी हमारे अबसर्वर्बर्स आ रहे हैं हमारे परभारी आ रहे हैं और विदायक दल के से जो नए चुने के सदस्या हैं आपसे सुन रहा हूं अभी आप शिमला आ जाना, आप देख लेड़ना, 40-40 विद्धाइक जो हैं शिमला में होंगे, देखे, सुकुजी भी पार्टी के सीनियर लीडर है, तो ये खबरें जो है, इन में कोई हकिकत नहीं है, सभी 40 विधायक जो हैं वो शिमला में थोड़ी देर के बाद होंगे और पहली मीटिंग होगी नए चुनेगए विधायक दल की पहली मीटिंग पार्टी के मुख्या कार्यालिया में होगी और आपको मैं ये अश्वश्ट करना चाहता हूँ कि जो जनता ने मैंडेट दिया है जो जनता ने कांग्रस पार्टी में विश्वाश प्रकट किया है उस पे आज नहीं आने दी जाएगी